आपके अपने चैनल जोतिश इन्वास को में कैसे हैं आप सभी आज हम आपर बात करने वाले हैं दनुराशी के बारे में दनुराशी के लिए साल 2024 क्या कुछ लेकर क्या आ रहा है दनुराशी को 2024 के साल में क्या कहां पर सावधानी रखनी है कैसे आप सभी के लिए ये साल जाता हूँ नजर आएगा साधी जानकारी मिलेगी आपको इस वीडियो में अन तक देखिएगा ताकि कोई भी चीज आपसे मिस ना हो जाए सबसे पहले बात कर लेते हैं यहाँ पर एक बहुत इंपोर्टन चीज के बारे में दनुराशी ये 2024 का जो साल रहेगा इसमें आपको एक मैत्वपुन चीज का विशेश ध्यान रखना है इस पूरे साल में आपको सही और गलत की पहचान होनी चाहिए बहुत बार ऐसे मूमेंट आपको देखने को मिलेंगे जहाँ पर आप अपने आपको ब्रमित समझेंगे आपको समझ नहीं आएगा कि क्या सही है और क्या गलत है कौन से समय पर कौन से कदम आगे बढ़ाने हैं ये कही न कहीं आप ना समझ पाएं और आप जाने अन जाने किसी तरह से गलत डिरेक्शन में टर्न कर जाएं इस तरह की योग यहाँ पर बन रहे हैं इस वज़े से 2024 के साल में सही और गलत की पहचान होना आपके लिए बहुत बहुत ज़ादा जरूरी है 2024 में जैसे बच्चों के लिए स्पेशली में कहूंगा कि अगर आप कोई सब्जेक्ट सेलेक्ट कर रहे हैं तो आप किसी से सला मश्वरा कर लें, एडवाइस ले लें और उसके बाद एक सही सब्जेक्ट का चैन करें क्योंकि overconfidence में आकर कि अगर यहाँ पर आपको लगता है कि मेरी लिए यह particular subject अच्छा है और मैं तो इसी में जाऊंगा मुझे लगता है कि आप कही निके गलट diesel लेंगे और आप अपने future को खराब ना कर दें, इस बात का आपको विशेश ध्यान रटना है तो इसी तरह से इस पूरे साल में कई बार कई सारे ऐसे मौके मिलेंगे आपको चाहे वो job में हो जाए, चाहे वो business में हो जाए, चाहे वो relationship में हो जाए, चाहे वो education में हो जाए जहाँ पर बार बार गलत निर्णय की वज़े से आप अपने आपको गिरा सकते हैं तो एक important चीज़ जो आपको ध्यानक नहीं है वो है समझदारी और सही गलत के बीच में अंतर जहां पर आपने इस चीज़ को समझ दिया आपका ये पूरा साल अच्छा हो जाएगा नहीं तो ये पूरा साल आपको बहुत सारी परिशानियों में लेकर के आ सकता है शुरुवात करते हैं पारिवरिक जीवन से पारिवरिक जीवन में यहां पर देखा जाए तो पति-पत्नी के संबंदों में टकरार और तनाव हो सकता है इस तरह के योग यहां पर बनते हैं कास कर मेज 2024 का जो समय रहेगा या मेज जून 2024 का जो समय रहेगा ये थोड़ा सा परिशान करने वाला समय जरूर दिखाई देगा परिवार में किसी तरह की खटपट थोड़ी सी परिशानिया पैदा करेगी इस तरह की योग यहाँ पर बनते हैं शादी शुदा हैं अगर आप, तो आपके affair होने के chances भी यहाँ पर बनते हैं और affair पकड़ा सकता है इस तरह के भी योग यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं तो इसलिए गलत direction यहाँ पर मिलेगा आपको जहाँ पर आप गलत गती वीदियों में अपने आपको involve कर सकते हैं परिवार से चुप करके, छिपा करके कोई काम करने की कोशिश कर सकते हैं इस तरह के योग यहाँ पर बन रहे हैं इसी के साथ साथ बहुत strong chances है कि आप किसी अपने को धोखा दे इसी लिए धनुराशी यह गलती ना करें थोड़ा सा समझदारी रखें और अपने आपको इन गलत गती वीदियों से बचा के रखें ताकि कोई और आपको influence ना कर पाए और आप अपने आपको safe direction में आगे बढ़ा पाएं नहीं तो पारिबारिक रिष्टे खराब होंगे रिष्टों में दरारे पड़ेंगी और जिसकी वज़े से आपको काफी सारी परिशानिया देखने को मिल सकती है अब बात कर लेते हैं याँ पर अगर शादी नहीं हुए तो क्या शादी करना चाहिए देखें ये साल देसे विवाहिक जीवन के लिए थोड़ा सा अप एंड डाउन वाला समय है इसलिए जैसे मैं कौँगा जाते समय में शादी करिएगा तो जादा अच्छा रहेगा उकते साल में शादी ना करें नहीं तो वहाँ पर आपको नुकसान देखने को मिल सकता है प्यार का इजार करना चाहते हैं कमिट करना चाहते हैं किसी को अपने मन की बात पताना चाहते हैं तो भी मैं आपको कोऊँगा कि March-April के बाद ही आपको कदम बढ़ाएं, तो आपके लिए ज़ादा अच्छा है, March-April के पहले Break-Up की टेंडेंसी काखी ज़ादा दिखाई देती हैं, और जहांपर Break-Up की टेंडेंसी ज़ादा हो जाएं, वहाँ पर फिर वो रिष्टे टिक लिखते नहीं संभलते नहीं इस बात का ध्यान लखिएगा तो इस वज़े से आपको थोड़ा सा यहां पर बैलेंस करके चलना जरूगी है अब बात कर लेते हैं यहां पर आपके लिए financial समय कैसा जाएगा तो जॉब करते हैं जॉब में तरक्की की आप संभावनाय रखते हैं तो मैं बेलकुल कहूँगा कि यहां पर आपको जॉब में तरक्की मिल सकती है बट जॉब में आपको बहुत समझदारी के साथ आगे बढ़ने की ज़रूत है कोई allegations आपके उपर लग स सकता है इस तरह के भी योग बन रहे हैं यहां पर देखा जाए तो जॉब में आपको तरक्की ज़रूर मिलेगी अगर आप अपने बर्त प्रेस से दूर काम कर रहे हैं तो यह समय जॉब के लिए काफी ज़दा अच्छा है जॉब सर्च कर रहे हैं नई जॉब को लेना चा तो बहुत अच्छे result देखने को मिल जाएंगे यहीं पर देखा जाए तो यह समय जो रहेगा यह बिजनस को explore करने का नए बिजनस की शुरुआत करने का और साथ इसाथ अपने बिजनस को आगे बढ़ाने का समय अच्छा दिखाई दिता है प्रॉपर्टी खरीदना चाहत करते हैं तो यह भी आप second half of the year में कर सकते हैं आपके लिए अच्छा result रहेगा कहीं कोई दिक्कत पर परिशानी यहां पर देखने को नहीं मिलेगी विवाहक के बाद संतान की कोशिश करते हैं तो इस साल में आप जरूर कोशिश कर सकते हैं पारिवारी के जीवन को अच्छा बनाने के लिए यह एक बड़ा अच्छा कदम रहेगा जहां पर आपका परिवार बैलेंस करेगा और परिवार बढ़ेगा इस तरह के योग यहा कामले में आपको थोड़ी सी समझदारी रखने की जरूरत है रात को लेट तक नीन ना आना या फिर रात को सोते सोते ओवर्टिंकिंग करना आपको ज्यादा परिशान करेगा ब्लड पेशर की बिमारी आपको परिशान कर सकती है इस तरह की योग यहां पर बन रहे हैं और इसी के साथ-साथ मैं आपको जरूर कहूंगा कि आपको गाड़ी चलाते समय पूरी तरह से साफधानी रखनी चाहिए ताकि आपको किसी तरह की कोई दिक्कत कोई परिशानी ना देखने को मिले यहीं पर आपको पूरी तरह से अपनी हेल्थ का ध्यानक ना है चोटी सी भी काफी जदा अच्छा समय है अगर उन्हें सही डिरेक्शन मिल जाये तो अगर आप सरकारी नौकरी के लिए तैयारी कर रहे हैं सरकारी एक्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए काफी अच्छा समय रहेगा इस साल में कई मौके हैं जहाँ पर आपको सरकारी नौक से काफी ज़ाद अच्छा दिखाई दिता है पर उसके बाद आपको थोड़ा सा संभल कर चलने की जरूत है और उसके बाद बच्चों को एक्जाम पास करने में काफी ज़ादा मेहनत करनी पड़ेगी इस तरह की योग यहाँ पर दिखाई दिते हैं सो ओवरोल पूरा साल अच्छा है बस थोड़ी सी साफधानी आपको रखनी है जिससे की रिलेक्शनशिप खराब ना हो ओफिस में जॉब में किसी तरह की कोई उलजने आपकी सामने ना आए और आपका पूरा साल आराम से निकल जाए किसी तरह की कोई नेगडिवटी आपको